बहू, छोटी बहू कहाँ है? आजकल कोई काम टाइम पे उसका होता ही नहीं, जाने क्या करती रहती है। दस बजने को आई है, अभी तक उसका नाश्ता ही नहीं बना। माँ जी, काम तो तब होगा ना जब आपकी छोटी बहू रानी काम करेगी। मैडम को बात करने से ही फुर्सत नहीं है। एक सेकंड काम करेगी और दूसरे ही मिनट फ़ोन पे, और फ़ोन पे इतनी लंबी चौड़ी बातें करती है ना कि पूरा दिन निकल जाता है। अब आप ही बताओ, ऐसे में घर गृहस्थी का काम कैसे चलेगा? कोई बात नहीं बहू, तू भी तो अपने मायके में बात करती है, अगर छोटी भी कर लेती है तो क्या हो गया? माँ जी, मायके में बात करना और पंचायत करना दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं। मैं आठ से दस दिन में एक बार फ़ोन लगाती हूँ, वो भी हाल चाल पूछने के लिए। और आपकी जो छोटी बहू है, दिन में आठ दस बार फ़ोन लगाती है। यहाँ की एक एक छोटी से छोटी बात बताती है अपने मायके में। ये तो सही नहीं है ना माँ जी? और वैसे भी मुझे इस घर में आए हुए दस साल हो गए, तब जाके मेरी इतनी हिम्मत हुई है। लेकिन आप आप तो कुछ बोलती ही नहीं हो छोटी को, जो मर्ज़ी वो करे। अरे बहू, तुझसे पूछ क्या लिया, तू तो इतनी गुस्सा हो गई। तेरी देवरानी है वो, जरा प्यार से रहना सीख उसके साथ। देख, तुझे भी इस घर में एडजस्ट होने में टाइम लगा ना, तू आठ दस साल में सीख गई ना इस घर के तौर तरीके, वो भी सीख जाएगी। ठीक है माँ जी, जब आप सास होके भी कुछ नहीं बोल रही हो तो मैं क्या बोल सकती हूँ भला। बुला लो आप, आवाज़ लगा के बता देंगी कब तक देंगी वो नाश्ता पानी। ये बड़ी बहू भी ना, पहले आज से दस साल का समय अलग था, आज का समय अलग है, समझती ही नहीं है किसी बात को।
नमस्ते आंटी जी।
नमस्ते नमस्ते बेटा, कहिए क्या काम था?
क्या काम काम तो कुछ नहीं था, मुझे ना श्वेता से मिलना था।
श्वेता से? माफ कीजिएगा, हमने आपको पहचाना नहीं।
अरे दीदी जी, आप कैसे पहचानेंगी? मैं श्वेता के गांव से आया हूँ, उसका बचपन का दोस्त हूँ।
अरे रघु तू और यहाँ कैसे, कहाँ?
अरे तू भी ना श्वेता, कितने सवाल करती है एक बार में, सांस तो लेने दे, सब बताता हूँ, सब बताता हूँ। मैं दरअसल किसी काम से इस शहर आया हूँ, तो सोचा जितने दिन यहाँ रुका हूँ तेरे पास मिल लेता हूँ। और तू टेंशन मत ले, खूब सारे गप्पे करेंगे। अब मैं जितने दिन इस शहर में हूँ तेरे ही घर रुकने वाला हूँ, भगाएगी तो नहीं ना अपने दोस्त को?
तू भी ना सच में कभी नहीं सुधरेगा, वैसे ही मजाकिया बातें करता है। अरे मैं क्यों भगाऊंगी भला, मुझे तो बहुत खुशी हुई तुझसे मिलके। शादी के बाद पहली बार मिल रही हूँ तुझसे मैं। पिछली बार भी जब मैं गांव गई थी ना अपने मायके, तब भी तू नहीं था, पता नहीं कहीं चला गया था। कितने दिनों बाद मिली हूँ।
हाँ यार, क्या कर सकता हूँ, ते काम तो करना ही पड़ेगा। अब मैं लड़की तो हूँ नहीं कि शादी करके अपने ससुराल में ठाट बाट से रहूं।
<laughs> सही कह रहा है तू, तू ना।
और बता, तेरी गर्लफ्रेंड कैसी है?
एक नंबर, बस तुझसे थोड़ा कम सुंदर है, बाकी तो एक नंबर है।
<laughs> मेरे जैसी तो हो भी नहीं सकती, समझा? छोटी बहू रानी जी, आपकी जेठानी और सास भी यही हैं। अगर मौका मिले तो बता दीजिएगा कि ये भाई साहब कौन है। अगर तुम दोनों की बातें खत्म हो जाएँ तो। हम्म। ओह सॉरी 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 माँ जी, सॉरी दीदी जी। वो क्या है ना, मैं अपने दोस्त से ना कितने सालों बाद मिली हूँ, शादी के बाद पहली बार, तो मुझे बात करते करते ना होश ही नहीं रहा कि आप लोग भी यहाँ खड़े हैं। खैर कोई बात नहीं, ये मेरे गांव का ना मेरे बगल में रहने वाले घर का लड़का है और मेरा बचपन का दोस्त है। हम लोग बचपन से ही एक साथ पले बढ़े और खेले हैं। अब वो यहाँ किसी काम से आया है तो वो बोल रहा है कि जितने दिन यहाँ काम है तो यहीं रुक जाऊं। अब हमारा इतना बड़ा तो घर है, रुक जाएगा, क्या दिक्कत है? क्यों सासू माँ, आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना रघु के यहाँ रुकने से? और वैसे भी दीपक भी रघु को अच्छे से जानते हैं। अरे मुझसे ज्यादा तो दीपक की और रघु की दोस्ती हो गई है मेरी शादी के बाद। ऐसा एक दिन नहीं जाता जब ये दोनों आपस में बात नहीं करते हों। ठीक है बहू, मुझे क्या परेशानी हो सकती है? जब तेरा पति उसको जानता है, बात करता है, तो फिर भला मना करने वाली मैं होती ही कौन हूँ? ठीक है माँ जी, thank you. चल रघु, तू अंदर चल मेरे साथ, मैं ना तुझे अपना कमरा दिखाती हूँ।
हाँ हाँ चल।
माँ जी, कैसी सास हैं आप, आप मना नहीं कर सकती थी क्या? देखा आपने छोटी को कैसे हाथ पकड़ के उसको अपने कमरे में लेकर गई है। अरे बहू, तू भी ना हर छोटी छोटी बातें पे रिएक्ट करती रहती है। अरे वो उसका दोस्त है, उसके गांव का है, तो पकड़ के हाथ ले गई तो इसमें कौन सी बड़ी आफत हो गई? दोस्त भाई के जैसा ही होता है, आस पड़ोस का है, बचपन से खेले बड़े हैं, तो क्या हो गया इसमें? ठीक है माँ जी, पछताएंगे आप एक दिन, बहुत मॉडर्न बन रही हैं ना आप। घर की बहू ऐसे पराए मर्द को हाथ पकड़कर अपने कमरे ले जा रही है और एक आप हैं मॉडर्न पढ़ी लिखी सास, जिनको कुछ फर्क ही नहीं पड़ता। हम्म, भाई ऐसा हमने अचंभव तो नहीं देखा कभी। ये इस ओवर स्मार्ट के चक्कर में ना माँ जी, एक दिन आपका घर बर्बाद हो जाएगा। फिर आप मुझसे मत कहिएगा कि बहू तूने हमें बताया नहीं, समझिए आप?
हम्म, भाई बहुत टाइम हो गया, मैं तो चला सोने। तुम लोग देख लो, तुमको बातें करनी है तो करो और सोना हो तो सो जाओ।
<laughs> आप भी ना कितना जल्दी सो जाते। कोई बात नहीं, आप चलिए, मैं आती हूँ थोड़ी देर में।
ठीक है।
और बता रघु, शादी वादी कब कर रहा है?
बहुत जल्द करने वाला हूँ, लड़की तो देख रखी है मैंने।
अरे वाह, मतलब तू लव मैरिज करने वाला है?
हाँ और नहीं तो क्या, तेरी तरह अरेंज मैरिज? ना बाबा ना।
अच्छा बता, लड़की क्या करती है?
इंजीनियरिंग कर रही है।
ओहो, चल अच्छा ही है, दोनों पढ़े लिखे रहोगे, दोनों जॉब करोगे और अच्छे से घर गृहस्थी चलाओगे।
<laughs> हाँ तेरी तरह थोड़ी ना, अब तेरा मामला बेटा अलग है। इतने अच्छे घर में तेरी शादी हो गई है, अब तुझे कमाने की क्या जरूरत है। <laughs>
वो तो है यार रघु। इस घर की इज्जत की ना किसी को नहीं पड़ी है। और ये मेरी सासू माँ को देखो, यही सोफे में चैन की नींद ले रही हैं और छोटी बहू पराए मर्द के साथ रात के दो बजे हंस हंस के हंसी ठिठोली कर रही है। माँ जी, ओ माँ जी उठिए। अरे क्या है बहू, तुझे नींद नहीं आ रही क्या जो रात में उठ रही है? पहले आप उठिए। अरे बड़े होने के नाते इस घर में क्या हो रहा है कुछ खबर भी है आपको? खर्राटे मार के सोने में लग गए हो आप। क्या हुआ बहू, क्यों नींद खराब कर रही है? सो जा जाके, तू भी, रात हो गई है। अरे माँ जी, आपकी छोटी बहू हंस हंस के इतना बातें करे कि मेरे कमरे तक आवाज आ रही है। अब कैसे नींद आएगी मुझे? रात के दो बज रही है, लेकिन आपकी बहू की और उस लड़के की बातें नहीं खत्म हो रही है। लेकिन आपको क्या, आप तो खर्राटे मारकर मजे से सो रही हो। अरे बहू, वो छोटी बहू ने बोला था मैं दवाइयाँ लेकर आती हूँ, तो मैं यहीं बैठे बैठे सो गई, पता ही नहीं चला कब नींद लग गई। अच्छा बता, टाइम कितना हो गया? रात के दो बज गए हैं माँ जी। क्या रात के दो बज गई और छोटी बहू अभी तक बात कर रही है? हाँ और नहीं तो क्या, झूठ बोल रही हूँ मैं? आप चलकर खुद ही देख लो। हाँ बहू, चल देखती हूँ। बहू, आज तुम लोगों को सोना नहीं है क्या? तू तो मेरी दवा लेके आने वाली थी, मैं इंतजार करते करते वहीं सोफे पे सो गई। रात के दो बज गई हैं, अभी तक तुम्हारी बातें खत्म नहीं हुई। ऐसी क्या बातें कर रही हो? क्या दो बज गई? अरे माँ जी, हम बचपन की बातें याद कर रहे थे तो इस चक्कर में पता ही नहीं चला कितना टाइम हो गया। रघु तू जा जल्दी से सो जा, कल तुझे ऑफिस भी जाना है ना।
हाँ यार सही कह रही है, चल मैं सोने जाता हूँ। Good night.
बहू, माना कि रघु तेरा दोस्त है, पर ये क्या तरीका है? तेरा पति अकेले कमरे में सो रहा है और तू यहाँ दो बजे रात तक बैठकर उससे बातें कर रही है। अरे अब तू कुमारी नहीं है, शादीशुदा है और अपने ससुराल में है। हर चीज़ की एक मर्यादा होती है। मैंने तुझे मना तो नहीं किया कि तू अपने दोस्त को घर मत बुला या उससे बातें मत कर, लेकिन अति तो मत कर कि मैं बोलने पे मजबूर हो जाऊं। माँ जी, आप ये कैसी बातें कर रही हैं? मैंने आपको बताया था ना कि दीपक और रघु भी अच्छे दोस्त हैं। हाँ देवरानी जी, बताया था आपने, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि आप रात रात भर बैठकर उससे बातें करोगी।
अरे कोई लाज शर्म है या नहीं? हमारे घर की इज्जत की बात है। बस कीजिए दीदी, आपका तो मैं क्या बोलूं, आपकी तो सोच ही छोटी है। पर माँ जी आप अभी दीदी के कहने पे आ गई। आपने ही रघु को यहाँ रहने की परमिशन दी थी ना, अब क्या हुआ? अरे मम्मी जी, मेरे और रघु के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है, हम सिर्फ बचपन के दोस्त हैं, इसके ज़्यादा कुछ भी नहीं। और वैसे भी उसकी शादी होने वाली है, हम तो उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में ही बात कर रहे थे और मेरी तो शादी हो ही चुकी है, फिर भी आप ऐसा सोचती हैं? अरे मैंने तो सोचा था कि आप अपने ज़माने की, उस ज़माने की पढ़ी लिखी ग्रेजुएट हैं, तो कम से कम आप तो हर सिचुएशन को समझेंगी। क्या लड़का लड़की कभी दोस्त नहीं हो सकते? हमेशा सभी रिश्तों को, सभी लड़के लड़कियों के रिश्तों को एक ही नज़र से देखना ज़रूरी है क्या? और दीदी आप आप तो आज की होकर भी पता नहीं 200 साल पुरानी सोच है आपकी। माँ जी, मुझे भी अपनी इज्जत और अपनी मर्यादा पता है और मेरे पति की भी इज्जत, क्योंकि मैं अपने पति से बहुत प्यार करती हूँ। ये छोटी सोच निकालिए माँ जी और अपनी सोच को बड़ा कीजिए। भरोसा रखिए मुझ पर। इतने सालों से मैं आप लोगों के साथ रह रही हूँ, तो भी आप लोग आज तक मुझे समझ नहीं पाए। आप लोग ही बताइए कि अगर मेरे मन में चोर होता रघु को लेकर कुछ भी, तो मैं उसको अपने घर में रुकने के लिए क्यों बोलती? मुझे भी तो लगता ना कि मेरी सास, मेरी जेठानी, मेरे पति को पता चल जाएगा। पर मेरे घर मन में कोई चोर नहीं है, वो मेरा बचपन का दोस्त है और कुछ भी नहीं। समझे आप लोग? तू सही कह रही है बहू, मुझे माफ़ कर दे, मैं ना तेरी जेठानी के बहकावे में आ गई थी। पर एक बात ज़रूर कहूँगी बहू, माना कि तेरे और रघु के बीच में कुछ भी नहीं है और तुम दोनों अच्छे दोस्त हो, पर बेटा ऐसे रात के दो दो बजे तक बैठकर बातें करना ये तो अच्छी बात नहीं है ना, वो भी जब तुम्हारा पति घर पे है, वो अकेले सो रहा है। जो भी बातें हैं कल सुबह होगी तब कर लेना, इतना ज़रूरी तो नहीं कि रात में ही बैठ के बातें करनी है। ठीक है माँ जी, मैं आपकी इस बात से ज़रूर सहमत हूँ, पर उसके लिए सॉरी, मुझे बातों बातों में पता ही नहीं चला टाइम का। आइंदा से मैं ध्यान रखूँगी और आपको कभी भी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। और दीदी आप जरा आग लगाने का काम बंद कीजिए और अपने रिश्तों पे ध्यान दीजिए। दूसरे के रिश्तों से ज़्यादा अगर आज आप अपने खुद के रिश्ते पे ध्यान दी होती ना दीदी, तो आज आपका ये हाल नहीं होता। जेठ जी आपको छोड़ के जा नहीं चुके होते। जा रही हूँ सोने, कुछ काम लगे तो आवाज़ दे देना। देखा दोस्तों क्या हो रहा है हमारे घर में। अब आप लोग ही कमेंट करके बताओ कि मैं गलत हूँ या मेरी सास या मेरी देवरानी। अब आपको ही डिसाइड करना है। जब तक मेरा नया वीडियो नहीं आता तब तक आप इस पे कमेंट करके अपनी राय मुझे बताइए। मिलती हूँ नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक सभी लोग अपने ghar pariwar का खूब ध्यान रखिए। राम राम, जय माता दी सबको।